राजधानी लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के गठबंधन पर खूब बरसे। दरअसल सीएम योगी ने शनिवार को अपने सरकारी आवास पर मीडिया से बातचीत करते हुए दोनों पार्टियों के गठबंधन पर सवाल उठाए। सीएम योगी ने कहा कि नफरत की फ़सल काटने वाली कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सियासी ज़मीन सदा के लिए बंजर हो गई है। आतंकवाद और अलगाववाद का मुद्दा वहाँ चुनाव की जलधारा में सदा के लिए विलीन हो चुका है। इसके आगे सीएम योगी ने कहा कि भारत के मुकुट जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और 35 ए का कलंक मिटाने के साथ ही भाजपा ने विधानसभा चुनाव के प्रति अपनी प्रतिबद्धता प्रकट की थी, लेकिन अब जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की तिथियाँ घोषित हो चुकी हैं और ये चुनाव न केवल वहाँ के लोगों बल्कि लोकतंत्र में आस्था रखने वाले हर भारतीय के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दुनिया भर की निगाह इस ओर लगी हुई है। ऐसे महत्वपूर्ण चुनाव में इंडी गठबंधन का नेतृत्व करने वाली कांग्रेस ने Abdullah and sons family private limited की नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके फिर से राष्ट्र विरोधी मंसूबों को देश के सामने रख दिया है।
भारत के मुकुट जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 और 35 ए का कलंक मिटाने के साथ ही भारतीय जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के प्रति अपनी प्रतिबद्धता प्रकट की थी और अब जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की तिथियाँ घोषित हो चुकी हैं। यह चुनाव न केवल जम्मू कश्मीर के लोगों, बल्कि लोकतंत्र में आस्था रखने वाले हर भारतीय के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दुनिया भर की निगाह आज इस ओर लगी हुई है। ऐसे में इंडी गठबंधन की जो नेतृत्व कर रही है, कांग्रेस ने Abdullah and sons family private limited की नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन करके फिर से अपने राष्ट्र विरोधी मंसूबों को देश के सामने रख दिया।